हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। हम हम अभी तक पढ़ चुके थे उनका क्लासिफिकेशन सिग्नल्स का चल रहा था। इस बार इस पर क्वेश्चन है कि जो हमने पीछे पढ़ा था periodic and non periodic signals जो होते हैं उनका कैसे पीरियड फाइंड करते हैं, मैंने ये बताया था। देखिए उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है, state whether the following signals X T is periodic और नॉट। ये जो सिग्नल्स हमें नीचे दिए गए हैं बताने हैं कि ये पीरियोडिक है या नहीं। हाँ, बाय गिविंग रीजंस, रीजन भी बताना कि वो पीरियोडिक है तो क्यों है और नहीं है तो क्यों नहीं है। अगर पीरियोडिक है तो हमें उसका क्या करना है, पीरियड भी फाइंड करना है। अगर सिग्नल देखिए मैंने मैंने वहाँ पे शॉर्ट में बताया था, यहाँ अलग से मैं बता दे रहा हूँ। अगर period sine omega naught T plus phi यानी साइन फंक्शन का या कोसाइन का cos omega naught T plus phi, तो इन दोनों का जो टाइम पीरियड होता है दोनों का ही टी इक्वल्स टू कितना होता है, टू पाई अपॉन जो भी ओमेगा के जो भी टी के साथ मल्टीपल में होगा, टी के साथ मल्टीप्लाई में क्या ओमेगा नोट। यहाँ पे एंगल कुछ भी हो उसके साथ ऐड हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। ये इसी का मैं यूज करूंगा। यहाँ पे देखो एक्स टी सिग्नल दे रखा हमें, तो इसका टी वन क्या हो जाएगा, टी वन यानी इसको अगर मैं एक्स टी को मैं अगर लिख लूँ कैसे, X one T plus X two T लिख सकता हूँ मैं, दो सिग्नल्स का सम लिख लिया, तो एक्स वन टी कितना आ जाएगा, five sine ten pi T, ठीक है। और इसका मैं टी वन लिखता हूँ, क्या आएगा फंडामेंटल पीरियड इसका टी वन मान लिया मैंने इसका, तो कितना होता है टू पाई अपॉन, यहाँ से ओमेगा की वैल्यू निकालो, ओमेगा कितना जो टी के साथ मल्टीप्लाई में होता है टू पाई अपॉन ओमेगा होता है, इसका मैं इसका ओमेगा वन कहता हूँ, तो ओमेगा वन कितना आ गया टेन पाई, जो टी के साथ मल्टीप्लाई में क्या है टेन पाई, ठीक है। साइन के अंदर, साइन के अंदर टू पाई अपॉन यहाँ पे रखो ओमेगा की वैल्यू टेन पाई, ये कितना आएगा पाई से पाई कैंसिल, टू से टेन फाइव टाइम्स कैंसिल, तो टी वन कितना आया one by five. T two के ऐसे ही एक्स टू टी के लिए फाइंड करो, कितना हो जाएगा वो एक्स टू टी कितना हो जाएगा two cos twenty pi T, तो इसका जो टाइम पीरियड है टी टू वो कितना हो जाएगा two pi upon omega two, omega two यहाँ से फाइंड करो कितना होगा, टी के साथ मल्टीप्लाई में कितना है, टी के साथ ट्वेंटी पाई, तो ये कितना आ जाएगा two pi upon twenty pi, pi से पाई कैंसिल और टू से ट्वेंटी टेन टाइम्स कैंसिल। यहाँ तक टी वन और टी टू निकाल लिए। टी वन टी टू निकालने के बाद क्या करते हैं हम, उनका रेशियो चेक करते हैं, तो रेशियो क्या होगा, नेक्स्ट क्या होगा, T one upon T two, केवल दो ही सिग्नल है, अगर तीन होते तो T one upon T two, next फिर क्या क्या चेक करते हैं, T two upon T three, इस टाइप से चेक करते हैं। तो टी वन की वैल्यू है हमारी वन अपॉन फाइव और टी टू की वैल्यू है वन अपॉन टेन, टेन सबसे ऊपर पहुंच गया, फाइव नीचे आ गया, तो ये कितना आ गया टू अपॉन वन। ये क्या है, अगर T one upon T two, T two upon T three, T four upon something, ये अगर क्या आता है मेरा रेशनल आता है, तो ये क्या हमारा रेशनल, रेशनल, ठीक है, ये क्या रेशनल नंबर, अगर ये रेशनल नंबर आता है तो वो क्या होता है, सिग्नल पीरियोडिक है। तो हम क्या लिखेंगे, एक्स टी इज पीरियोडिक, ये पता चल गया हमें पीरियोडिक होगा, ठीक है। अगर पीरियोडिक है तो उसका पीरियड कैसे फाइंड करते हैं, तो पीरियड क्या हो जाएगा इसका, टी यानी टी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, LCM of T one T two, ठीक है। तो LCM of T one T two, T one कितना आया one upon five, T two कितना आया वन अपॉन टेन। तो अगर हमसे जब क्या बोलते हैं, जब फ्रैक्शन की फॉर्म में हो हमारे नंबर्स तो उसका एलसीएम कैसे फाइंड करते हैं, जो न्यूमरेटर होते हैं एलसीएम ऑफ न्यूमरेटर्स निकालते हैं हम, और क्या नीचे लिखते हैं एचसीएफ ऑफ डिनोमिनेटर्स। अगर हमारे कि, किस फॉर्म में आ रहा है नंबर्स, किस फॉर्म में आए, अगर इस रेशनल नंबर की फॉर्म में है ना one point five upon ten, तो उसका एलसीएम ऐसे निकाला जाता। तो एलसीएम ऑफ वो किसका, एलसीएम ऑफ न्यूमरेटर में क्या था, यहाँ पे वन था, यहाँ पे वन था, तो वन कॉमा वन, और H C F of denominator में क्या फाइव टेन, वन और वन का एलसीएम वन होगा, H C F of five and ten, five और टेन का एच सी एफ क्या होगा फाइव, ठीक है। तो हमारा टी कितना आ गया one upon five, T equals to कितना आ गया वन अपॉन फाइव, यानी जीरो पॉइंट टू सेकेंड्स। यानी ये जो सिग्नल हमारा दे रखा था उसका जो टाइम पीरियड आएगा वो जीरो पॉइंट टू सेकेंड्स, यानी इतने टाइम के बाद वो क्या करेगा, खुद को रिपीट करेगा। नेक्स्ट देखिए, अब मैं इसे डायरेक्ट करता हूँ। पहला सिग्नल के, कितना हो जाएगा, एक्स टी को लिखा मैंने X one T plus X two T, X one T कितना आएगा हमारा कोस टी, ठीक है। यहाँ से ओमेगा वन कितना आ जाएगा, टी के साथ मल्टीप्लाई में क्या है वन, तो टी वन कितना आ जाएगा टू पाई अपॉन वन, है ना। ऐसे ही एक्स टू टी निकालो, कितना है साइन रूट टू टी, तो यहाँ से ओमेगा टू कितना आ जाएगा रूट टू, तो टी टू कितना आ जाएगा two pi upon root two, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्या होगा, टी, अ, क्या क्या चेक करते हैं, T one upon T two का रेशियो, वो क्या कितना आया, two pi upon one upon ये कितना है, two pi upon root two. तो टू पाई की मल्टीप्लाई हो जाएगी रूट टू से और वन की हो जाएगी टू पाई से, टू पाई से टू पाई कैंसिल, कितना आ गया root two, root two upon one. ये क्या हमारा इरेशनल नंबर, रूट टू क्या होता है इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर, तो ये पीरियोडिक होगा ही नहीं। सो यहाँ पे लिखेंगे X T is non periodic, X T क्या हो जाएगा नॉन पीरियोडिक। अगर नॉन पीरियोडिक है उसका सिग्नल, उसका पीरियड तो एग्जिट नहीं करेगा, ठीक है, उसका पीरियोडिक होगा ही, पीरियड होगा ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, इसी टाइप से निकालने। X N sine pi plus, uh, zero point two N, देखिए ये एन डिस्क्रीट का आया, अगर डिस्क्रीट हो तो कैसे करते हैं मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ। अगर यहाँ पे sine, uh, omega naught N plus phi है या A cos omega naught N plus phi है, तो इसका जो टाइम पीरियड कैसे निकालते हैं हम, N upon R equals to कितना होना चाहिए, two pi upon omega naught, ठीक है। यहाँ पे क्या होना चाहिए, आर इक्वल्स टू क्या होता है वन टू थ्री इस टाइप से होना चाहिए, और एन क्या होना चाहिए, एन हमारा आना चाहिए इंटीजर, ठीक है, ऐसे ही ये एन भी क्या होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए। अगर एन इंटीजर है और आर की वैल्यू वन टू थ्री यानी आर और एन दोनों ही इंटीजर हैं, तो क्या बोलेंगे हम उस-, उससे, वो सिग्नल पीरियोडिक है। अगर ऐसा नहीं है तो क्या बोलेंगे, एपीरियोडिक। देखिए पहला सिग्नल, अ, देखा साइन, अगर मैं इसको ऐसे लिख लूँ कोई दिक्कत, sine zero point two N plus five, तो इससे कंपेयर करो उसको, ए की वैल्यू वन है, साइन ओमेगा नोट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ओमेगा नोट होता है एन का, एन का मल्टीपल, तो एन के साथ मल्टीप्लाई किया जीरो पॉइंट टू, एंगल उसका कितना शिफ्टेड है उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ओमेगा नोट कितना आ गया जीरो पॉइंट टू। इस, इसका पीरियड कैसे निकालते हैं, N upon R equals to किसके इक्वल होना चाहिए, two pi upon omega naught, तो N upon R equals to कितना आ गया, two pi upon omega naught की वैल्यू जीरो पॉइंट टू, ठीक है। तो एन अपॉन आर कितना आ गया, इसको मैं ऊपर ले गया तो ये हो जाएगा ट्वेंटी पाई अपॉन टू, यानी कितना हो गया ये टेन पाई, ठीक है। टेन पाई अपॉन वन लिख लूं मैं इसको, कोई दिक्कत। तो एन की वैल्यू यहाँ से कितनी आई है, एन आया मेरा टेन पाई और आर आया वन। अगर एन, एन की वैल्यू टेन पाई आ रही है, इसका मतलब ये क्या हो गया, इरेशनल, या यहीं पे कह दो इरेशनल नंबर, है ना, ये क्या हो गया irrational number. N upon R क्या आना चाहिए था, हमारा रेशनल नंबर आना चाहिए था। सो X n is irrational, ठीक है। एन, एन अपॉन आर क्या आना चाहिए, रेशनल आता तो हम क्या कहते हैं उसका पीरियड होगा, ठीक है। अगर यहाँ पे पाई नहीं होता तो इसका पीरियड कितना हो जाता, एन इक्वल्स टू टेन हो जाता, आर इक्वल्स टू वन, यानी पीरियड कितना आ जाता, जो एन है वो हमारा पीरियड को रिप्रेजेंट कर रहा, एन इक्वल्स टू टेन आ जाता अगर पाई नहीं होता बाय चांस, ठीक है। यहाँ पे पाई आएगा, पाई क्या इरेशनल नंबर पता ही है, तो एक्स एन क्या हो गया, इरेशनल हो गया। इसी टाइप से नेक्स्ट देखिए, X T equals to five sine two T plus ten cos T, देखिए वही लिखेंगे X one T plus X two T, X one T plus X two two, दो सिग्नल्स लिख लिए, एक्स वन टी कंपेयर करके लिखो कितना आ जाएगा फाइव साइन टू टी, यहाँ से ओमेगा वन की वैल्यू कितने आ गई, टी के साथ मल्टीप्लाई में कितना टू, ठीक है। तो इसका टी, टी वन निकालो कितना हो जाएगा two pi upon omega one, तो two pi upon omega one आया टू, ठीक है। ऐसे ही एक्स टू टी के लिए चेक करो कितना है हमारा ten cos T, X two कितना हो जाए, ये आ गया टेन कोस टी, तो टी टू कितना हो जाए, ओमेगा टू कितना आ गया, टी के साथ मल्टीप्लाई कितना वन, तो टू पाई अपॉन वन आ जाएगा, ठीक है इसका। फिर क्या करते हैं, रेशियो चेक करते हैं, अगर टाइम वाला तो T one upon T two, T one कितना टू पाई अपॉन टू, और ये कितना आया हमारा two pi upon one, one की मल्टीप्लाई होगी टू पाई से और टू की मल्टीप्लाई होगी टू पाई से, टू पाई से टू पाई कैंसिल, कितना आ गया one upon two, one upon two क्या होता है रेशनल, ठीक है, ये आ गया रेशनल। अगर रेशनल है तो उसका ये क्या पता चल गया हमें, एक्स टी इज पीरियोडिक, अगर पीरियोडिक है तो उसका टाइम पीरियड क्या होगा, T equals to LCM of T one T two, ठीक है। टी वन कितना आया हमारा, अगर फ्रैक्शन की फॉर्म में हो तो कैसे निकालते हैं, तो एलसीएम ऑफ न्यूमेटर्स, न्यूमेटर कितना टू पाई, यहाँ पे इसका टू पाई है, इसका भी टू पाई है, तो two pi comma two pi upon H C F of denominators, denominators में कितना टू और वन, टू पाई और टू पाई का एलसीएम कितना होगा टू पाई, और डिनोमिनेटर टू और एच सी एफ ऑफ टू और वन, वन आएगा, तो इसका पीरियड कितना आ गया टू पाई, ठीक है। तो इसका टी इक्वल्स टू कितना आ जाएगा टू पाई। इस टाइप से करना है, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आएगा इसी टाइप से बस करते जाना, बहुत ज़्यादा आसान है, ज़्यादा कोई मुश्किल वाला काम नहीं है। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में अभी इससे रिलेटेड कुछ और करेंगे, उसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चन होंगे इसके, अ, डिस्क्रीट टाइम वाले के। और थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।